देखो, किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ उसके ट्रेड पर निर्भर करती है और ट्रेड में भी सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट पे। जिस देश का एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है वो देश बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। भारत के ट्रेड की बात करें तो भारत हमेशा से इंपोर्ट ज़्यादा करता है और एक्सपोर्ट कम करता है, पर पिछले कुछ सालों से भारत अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाने में ध्यान दे रहा है। जहां फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेरह चौदह में भारत ने चार सौ पैंसठ बिलियन डॉलर का टोटल एक्सपोर्ट किया था, वहीं दो हज़ार तेईस चौबीस में भारत ने रिकॉर्ड सात सौ छिहत्तर बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया है। इसके अलावा भारत सरकार ने दो हज़ार तीस तक दो ट्रिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट करने का टारगेट सेट किया है। अब भारत ये टारगेट कैसे हासिल करेगा, आइए जानते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Charging Point Hindi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के बढ़ते एक्सपोर्ट के बारे में। तो जानने के लिए जुड़े रहिए आप इस वीडियो के साथ। दोस्तों, मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूं, तो अगर आपको इंफॉर्मेशनल वीडियो देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे बहुत ही सपोर्ट मिलेगा। देखो, एक्सपोर्ट बेसिकली दो तरीके के होते हैं। एक होता है मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट, जिन प्रोडक्ट को हम छू सकते हैं, और एक होता है सर्विस एक्सपोर्ट, जैसे कि I T, banking, tourism. अगर आप मर्चेंडाइज और सर्विस एक्सपोर्ट को मिला दे तो वो टोटल एक्सपोर्ट बनता है। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस चौबीस यानी कि अप्रैल दो हज़ार तेईस से मार्च दो हज़ार चौबीस तक भारत का टोटल एक्सपोर्ट सात सौ छिहत्तर बिलियन डॉलर है, जिसमें से मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट चार सौ सैंतीस बिलियन डॉलर है और सर्विस एक्सपोर्ट तीन सौ उनतालीस बिलियन डॉलर है। भारत के मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट की बात करें तो वो पिछले फाइनेंशियल ईयर के मुकाबले तीन परसेंट गिरा है। दो हज़ार बाईस तेईस में भारत का merchandise export all time high चार सौ इक्यावन बिलियन डॉलर पहुंच गया था, वहीं दो हज़ार तेईस चौबीस में ये गिर के चार सौ सैंतीस बिलियन डॉलर हो गया है। अब आप जानना चाहेंगे कि भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट क्यों गिरा है, तो देखो, ये ग्लोबल चैलेंजेस के चलते हुआ है। देखो, ऐसा नहीं है कि दो हज़ार तेईस में सिर्फ भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट गिरा है, वर्ल्ड ट्रेड का यही हाल है। दो हज़ार बाईस के मुकाबले दो हज़ार तेईस में ग्लोबल ट्रेड ही कम हुई है, क्योंकि बहुत से देश रिसेशन में जा चुके हैं, कई देशों में इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है, ट्रेडिंग पार्टनर्स बदले जा रहे हैं, जिसके चलते दो हज़ार तेईस में ग्लोबल डिमांड ही कम हो गई थी, जिसके चलते दो हज़ार तेईस में ग्लोबल ट्रेड पाँच परसेंट गिरा है। सात सालों में चाइना का एक्सपोर्ट गिरा है, जर्मनी का एक्सपोर्ट कम हुआ है, इसी तरह भारत का भी मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट दो हज़ार तेईस में कम हुआ है। पर देखो, भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट भले ही कम हुआ है, पर भारत का इलेक्ट्रॉनिक, फार्मा, इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट बढ़ा है, जो बहुत पॉजिटिव बात है। ऐसा इसलिए क्योंकि भारत का एक्सपोर्ट मेनली पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और जेम्स एंड ज्वेलरी पर डिपेंड हुआ करता था। दो हज़ार बाईस में भारत का एक्सपोर्ट इसलिए बढ़ा था क्योंकि भारत ने रिकॉर्ड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट किया था। दो हज़ार बाईस में क्रूड ऑयल की प्राइस बहुत ज़्यादा हाई थी, जिसके चलते पेट्रोलियम प्रोडक्ट की भी प्राइस बढ़ गई थी, तो इसके चलते भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट तेजी से बढ़ा था। पर दो हज़ार तेईस में क्रूड ऑयल की प्राइस कम हो गई और इसके चलते पेट्रोलियम प्रोडक्ट की प्राइस भी गिर गई और इसके चलते भारत का पेट्रोलियम एक्सपोर्ट भी डाउन हुआ है। पर वहीं दूसरी तरफ भारत का इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट तेईस परसेंट बढ़ा है। दो हज़ार बाईस में भारत ने तेईस पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर एक्सपोर्ट किया था, वहीं दो हज़ार तेईस में उनतीस बिलियन डॉलर एक्सपोर्ट किया है। एप्पल के आने से भारत का इलेक्ट्रॉनिक एक्सपोर्ट बहुत तेजी से बढ़ा है। वहीं फार्मा एक्सपोर्ट नौ पॉइंट छह परसेंट बढ़ा है, इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट दो पॉइंट एक परसेंट बढ़ा है और साथ में एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट भी बढ़ा है। अब आप सोच रहे होंगे कि अभी मैंने बोला कि भारत ने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट किया है, वहीं दूसरी तरफ भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट गिरा है, कौन सी बात सही है? तो देखो दोनों बात सही है। भारत का टोटल एक्सपोर्ट रिकॉर्ड हाई पे पहुंच गया है और ये हुआ है सर्विस एक्सपोर्ट के चलते। पिछले साल के मुकाबले भारत का सर्विस एक्सपोर्ट बहुत तेजी से बढ़ा है। दो हज़ार बाईस तेईस में भारत ने तीन सौ पच्चीस बिलियन डॉलर का सर्विस एक्सपोर्ट किया था, वहीं इस बार तीन सौ उनतालीस बिलियन डॉलर का सर्विस एक्सपोर्ट किया है, चौदह बिलियन डॉलर ज्यादा। और सर्विस एक्सपोर्ट के चलते ही भारत का एक्सपोर्ट ऑल टाइम हाई पे पहुंच गया है। पर देखो सबसे अच्छी बात यह है कि भारत का ट्रेड डेफिसिट कम हुआ है। मार्च महीने में भारत का ट्रेड डेफिसिट ग्यारह महीने लो पे था। भारत जैसे जैसे ट्रेड डेफिसिट को कम करेगा, भारत की ग्रोथ और तेजी से बढ़ेगी। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बाईस तेईस में भारत का ट्रेड एक सौ इक्कीस बिलियन डॉलर था, वहीं इस बार अठहत्तर बिलियन डॉलर है। भारत का ट्रेड डेफिसिट तैंतालीस बिलियन डॉलर कम हुआ है, मर्चेंडाइज में अड़तीस बिलियन डॉलर कम हुआ है और सर्विस में पाँच बिलियन डॉलर कम हुआ है। भारत ने इस बार कम इंपोर्ट किया है। अगर आप भारत के पिछले दस साल के एक्सपोर्ट को देखेंगे तो जब दो हज़ार चौदह में बी जे पी पावर में आई थी तब भारत का टोटल एक्सपोर्ट चार सौ पैंसठ बिलियन डॉलर था और अब ये बढ़ के सात सौ छिहत्तर बिलियन डॉलर पहुंच गया है। दस सालों में मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट तीन सौ चौदह बिलियन डॉलर से बढ़ के चार सौ इक्यावन बिलियन डॉलर पहुंच गया है। सर्विस एक्सपोर्ट दस सालों में एक सौ इक्यावन बिलियन डॉलर से बढ़ के तीन सौ उनतालीस बिलियन डॉलर हो गया है। दो हज़ार तीस तक बी जे पी भारत के एक्सपोर्ट को दो ट्रिलियन डॉलर तक ले जाना चाहती है, one trillion dollar merchandise export और वन ट्रिलियन सर्विस एक्सपोर्ट। और इसके लिए बी जे पी ने फॉरेन ट्रेड पॉलिसी दो हज़ार तेईस लॉन्च की है। देखो भारत सरकार हर पाँच सालों में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को अपडेट करती है। पिछली बार दो हज़ार पंद्रह में इस पॉलिसी को अपडेट किया गया था। दो हज़ार बीस में न्यू पॉलिसी आनी थी पर पेंडेमिक के चलते इसे दो साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। तो अब दो हज़ार तेईस में न्यू फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आई है, जिसके चलते भारत सरकार दो हज़ार तीस तक दो ट्रिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करने का टारगेट अचीव करना चाहती है। इस बार की पॉलिसी में भारत सरकार मर्चेंडाइज सर्विस एक्सपोर्ट के साथ साथ ई कॉमर्स पे भी बहुत ध्यान देने वाली है। भारत सरकार चाहती है कि भारत से भी बहुत सारे प्रोडक्ट ई कॉमर्स के थ्रू दूसरे देशों में एक्सपोर्ट हो। इसके लिए भारत सरकार ने कोरियर कंसाइनमेंट की वैल्यू को पांच लाख से दस लाख रुपए कर दिया। मतलब अब कोई भी इंडियन कोरियर के थ्रू दस लाख रुपए तक का सामान दूसरे देशों में ई कॉमर्स के थ्रू एक्सपोर्ट कर सकेगा। फॉरेन ट्रेड के डायरेक्टर संतोष कुमार का कहना है कि भारत दो हज़ार तीस तक सिर्फ ई कॉमर्स के थ्रू दो सौ से तीन सौ बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट कर सकता है। इसके अलावा C I I Confederation of Indian Industry ने बताया है कि अगर दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तीस तक हर साल भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट चौदह परसेंट बढ़ता है तो दो हज़ार तीस तक भारत का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट तो वन ट्रिलियन डॉलर को टच कर लेगा। वहीं भारत का सर्विस एक्सपोर्ट दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तीस तक अगर हर साल सोलह परसेंट बढ़ता है तो दो हज़ार तीस तक भारत का service export one trillion dollar को टच कर लेगा। तो दो हज़ार तीस तक भारत का टोटल एक्सपोर्ट दो ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा। देखो सर्विस एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए भारत को ज्यादा मेहनत नहीं करनी होगी क्योंकि भारत का I T sector बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। इसके अलावा सर्विस रिलेटेड वर्क में भी भारत बहुत आगे है।
भारत से बहुत से engineers, doctor, professionals world top companies में काम करते हैं। इसके अलावा भारत के I T और सर्विस सेक्टर में बहुत ज़्यादा स्टार्टअप भी ओपन हो रहे हैं, जो दो हज़ार तीस तक indian economy में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट भी करेंगे। तो दो हज़ार तीस तक भारत का सर्विस एक्सपोर्ट आराम से एक ट्रिलियन डॉलर को टच कर लेगा। पर दिक्कत मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट में होगी, क्योंकि भारत मैन्युफैक्चरिंग में अभी उतना अच्छा नहीं है। तो दो हज़ार तीस तक one trillion dollar merchandise export का टारगेट पाने के लिए सी आई आई ने एक रोड मैप तैयार किया है। अगर भारत सरकार इस रोड मैप के हिसाब से काम करती है तो दो हज़ार तीस तक भारत का merchandise export one trillion dollar को टच कर लेगा। अब रोड मैप में क्या क्या पॉइंट्स है, एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले भारत के लिए नीड ऑफ the our ये है कि वो ग्लोबल वैल्यू चेन से इंटीग्रेट हो और जितना हो सके उतना एफ डी आई को अट्रैक्ट करने की कोशिश करे। मतलब भारत को ग्लोबल कंपनीज को इंटरेक्ट करना होगा, जिससे ये कंपनीज भारत में इन्वेस्ट करेंगी, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खोलेंगी, इंडियन कंपनीज के साथ कोलैबोरेट करेंगी। इससे भारत के एक्सपोर्ट बढ़ेंगे। इसके अलावा भारत को लॉजिस्टिक को इंप्रूव करना होगा, जिससे भारत में लॉजिस्टिक कॉस्ट कम होगी। भारत में भी प्रोडक्ट बहुत सस्ते बनते हैं, पर ट्रैवल कॉस्ट इतनी ज़्यादा होती है कि फाइनल प्रोडक्ट की प्राइस बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिससे वो प्रोडक्ट मार्केट में कॉम्पिटिटिव नहीं रह पाता है। तो भारत सरकार को इंफ्रास्ट्रक्चर को और स्ट्रॉन्ग बनाना होगा, जिससे भारत में लॉजिस्टिक कॉस्ट कम हो सके। इसके अलावा भारत सरकार को ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में बहुत ध्यान देना होगा, जिससे भारत में लोग आराम से ट्रेड कर सके। उसके लिए पेपर वर्क को कम करना होगा, ज़्यादातर चीज़ों को डिजिटलाइज करना होगा, जिससे बहुत सारी चीज़ों का अप्रूवल ऑटोमेटिक मिल सके। इसके अलावा भारत को स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाने होंगे, जिससे भारत में मैन्युफैक्चरिंग बढ़ सके। इसके अलावा भारत को अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए न्यू मार्केट को कैप्चर करना होगा। इसके अलावा एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए भारत को कई देशों के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन करना होगा और ऐसा एफ टी ए साइन करना होगा जिससे भारत को फायदा हो। जैसे कि भारत ने यू ए ई के साथ एफ टी ए साइन किया है, जिससे भारत को फायदा हो रहा है। इसी तरह भारत को यूरोपियन यूनियन के साथ एफ टी ए साइन करना होगा। पर देखो, सबसे ज्यादा ध्यान भारत को इलेक्ट्रॉनिक के मैन्युफैक्चरिंग में देना होगा, क्योंकि अगर भारत की इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी तो इससे भारत का एक्सपोर्ट तो बढ़ेगा ही, पर साथ में भारत का इलेक्ट्रॉनिक इंपोर्ट भी कम होगा। और अगर भारत ये सब कर लेता है तो भारत दो हज़ार तीस तक दो ट्रिलियन डॉलर के गुड्स एंड सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर पाएगा।
दोस्तों मुझे लगता है कि अब आपको सब समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अब आप मुझे सपोर्ट भी कर सकते हैं Patreon और यूट्यूब में ज्वाइन बटन के थ्रू। एक बात मैं कहना चाहता हूँ, आप जितनी मेरी वीडियोस को शेयर करेंगे उतनी ही रीच मेरी बढ़ेगी और उतने ही लोग मेरे से जुड़ेंगे। तो वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही educational वीडियोस लाता रहूंगा आप लोगों के लिए। तो अभी तक के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।